आज हम कवर करेंगे इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का बीच odi मुकाबला जो दूसरा खेला जाएगा उनके बारे में। फर्स्ट odi खेला गया जो कि इंडिया जीत लिया है, लेकिन काफ़ी मुश्किल से जीती है। क्या ये दूसरा odi मुकाबला फिर से इंडिया जीतेगा और क्या पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है, वही पिच पर मैच खेला जाएगा या रिसेंट के मैच में कुछ चेंजिंग होगा, प्लेइंग अलेवन में कुछ चेंज होगा, सारा डिटेल्स इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा, विदाउट बिना स्किप किए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। चलिए आपको ज़्यादा समय ना लेते हुए सबसे पहले यहाँ पर बता देते हैं बैटिंग पिच है, यहाँ पर गुड प्रेशर का है, यहाँ पर एवरेज स्कोर एक सौ छिहत्तर है। ये खेला जाएगा बेन्नू होले क्रिकेट स्टेडियम इंदौर में, जो कि इंदौर का पिच रिपोर्ट के बात करें तो इंदौर का पिच रिपोर्ट बैटिंग पिच दर्शा रहा है। यहाँ पर 400 का स्कोर बन सकता है। यहाँ पर हाईएस्ट स्कोर 400 बना है, लो स्कोर 200 बना है। इस कंडीशन में बैटिंग फ्रेंडली पिच है। बैटिंग फ्रेंडली पिच रहने के बावजूद भी कुछ प्लेयर टॉस होने के बाद चेंज हो जाता है, जिसके कारण आप अपने टीम में सही प्लेयर का चूज नहीं कर पाते हो, डर्म कार्ड के प्लेयर के रूम में कर लेते हो। अगले मैच में जो तो डर्म कार्ड के प्लेयर के रूम में रहा सूर्या कुमार यादव, आज का मैच में डर्म कार्ड के प्लेयर के रूम में कौन रहेगा ये भी बताऊंगा। पूरे चार प्लेयर बताऊंगा डर्म कार्ड के, आ, वो अपने टॉस होने के बाद अपने टीम में क्रिएट कर सकते हैं। हालांकि आज तो बैटिंग का फेवर में टीम सपोर्ट करता है तो बैटिंग का फेवर में बनाना ही होगा। दोनों टीम से काफ़ी शानदार मुकाबला होगा, काफ़ी शानदार मैच होगा। चलिए आपको ज़्यादा समय ना लेते हुए दोनों टीम से बात कर लेते हैं। दोनों टीम में से सबसे पहले आ जाता है विकेट कीपर सेक्शन से। विकेट कीपर सेक्शन से आता है के राहुल, जो कि इनका रिसेंट के form head to head form अच्छे हैं, सिलेक्शन परसेंट सतासी है और गुड विकेट कीपरिंग है, आपको विकेट कीपरिंग से अच्छा पॉइंट देगा। अब देखिए ईशान किशन, ईशान किशन का भी रिकॉर्ड ठीक ठाक है, लेकिन अगले मैच में फ्लॉप्स हो गया है। क्या आज का मैच में फ्लॉप्स होगा? आज का मैच में अगर ये फ्लॉप्स नहीं होगा, ये डर्म कार्ड के प्लेयर के रूप में शामिल हो जाएगा। सूर्य कुमार से पहले बैटिंग करने आएगा और रिसेंट के फॉर्म काफ़ी शानदार है। आज अगर टॉस होने के बाद ईशान किशन का सिलेक्शन होगा तो अपने टीम में जरूर ईशान किशन का पिक करिएगा। उसके बाद एल एस करी जोश इंग्लिस, ये तुक्का मार में हो गया है, इनका तो रिकॉर्ड अच्छे नहीं है, फिर भी अच्छे स्कोर कर दिया है और अच्छे खासा पॉइंट देकर गया है जोश इंग्लिस। जो एल एस करी में इन दोनों में से इन दोनों का रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है। पाँच छः के कॉम्बिनेशन बनाइएगा। अगर इंडिया पहले बैटिंग करेगा तो दोनों को रखना है, ईशान किशन और के राहुल को। अब बात कर लेते हैं, उससे पहले मैं बात कर लेता हूँ यहाँ पर पिच रिपोर्ट का। इस ग्राउंड पर इंदौर में रिसेंट के मैच पाँच खेले गए हैं। पाँच मुकाबले में से तीन जो है बैटिंग फर्स्ट वाले जीते हैं, दो जो जीते हैं वो बॉलिंग फर्स्ट जीते हैं। इस कंडीशन में कह सकते हैं दोनों इनिंग में अच्छे स्कोर बनने का संभावना और उम्मीद कर सकते हैं। अच्छे स्कोर बनने के साथ साथ यहाँ पर एक डन कार्ड प्लेयर के रूप में रहेगा ईशान किशन, अगर इंडिया पहले बैटिंग करेगा तब। यहाँ पर बात कर लेते हैं इंडिया पहले बैटिंग करे या सेकेंड, अब डर्म कार्ड के प्लेयर में रखना जरूरी है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं शुभमन गिल। भाई शुभमन गिल का रिसेंट के फॉर्म काफ़ी शानदार है और हेड टू हेड फॉर्म भी शानदार है, अच्छे खासा प्रदर्शन करता है, odi के लिए अच्छे खासा है। अगर आपको किस्मत खराब होगा तो इंडिया का किस्मत खराब होगा तो तब शुभमन गिल फ्लॉप्स हो सकता है, आउट हो सकता है, लेकिन शुभमन गिल ठीक ठाक प्रदर्शन करता है। आईपीएल से लेकर odi तक धमाल मचाते हुए आ रहा है, कमाल करते हुए आ रहा है। इस कंडीशन में आपको शुभमन गिल को तो ड्रॉप करने के लिए बनता ही नहीं है। अब यहाँ पर मिक्सर मास जो कि खेले जा ये है, अगले मैच में फ्लॉप्स हो गया है, बॉलिंग भी करने का मौका नहीं मिला है, लेकिन रिसेंट के मैच काफ़ी शानदार है और लोग इग्नोर करके जाएगा क्योंकि लोग कमेंट में हो जाएगा कि अगर अगले मैच में फ्लॉप्स हुआ है तो आज का मैच में भी फ्लॉप्स होगा और इस कंडीशन में इन्हें लोग नहीं पिक करना चाहेगा, लेकिन आप अपने टीम में ज़रूर पिक कीजिएगा। अच्छे खासे बैट्समैन है और रिसेंट के फॉर्म भी ठीक ठाक है और हर मैच में अच्छे खासे उम्मीद इनसे लगा सकते हैं। डेवी वार्नर डेवी वार्नर भी सन सुबह का बल्लेबाज है, अच्छे खासे प्रदर्शन करने का उम्मीद रख सकते हैं। अब यहाँ पर आ जाता है एस सुमित, ये भी अच्छे खासे पॉइंट दिया है, लेकिन रिसेंट के फॉर्म ठीक ठाक है और रिसेंट के फॉर्म में तीन मैच में से एक में अच्छा प्रदर्शन किया है, दो में फ्लॉप किया है, लेकिन मैं इसे अपनी टीम में पिक करने का खास मकसद है ये शान सुबह का बल्लेबाज है, कुछ ना कुछ स्कोर कर कर ही देगा। अगर पचास साठ भी रन मार दिए हैं तो आपके लिए अच्छे पिक हो जाएगा। यहाँ पर आ जाता है शैली सूर्या कुमार यादव। भाई सूर्या कुमार यादव तीन मुकाबले के लिए हैं, तीन में खास प्रदर्शन तो नहीं किए हैं, ठीक ठाक प्रदर्शन कर लेता है, लेकिन आज मैं सूर्या कुमार को नहीं लूँगा, मैं सूर्या कुमार के जगह ईशान किशन को ट्राई करूँगा। अब आ जाता है ऋतुराज गावस्कर। ऋतुराज गावस्कर का रिकॉर्ड ठीक ठाक है और इनमें से कुछ प्लेयर जो है ऋतुराज गावस्कर के साथ जाएगा, कुछ भाई कुछ भाई ऋतुराज गावस्कर को ड्राइव करेगा। लेकिन ये है इंदौर पिच रिपोर्ट है तो अच्छे बैट्समैन है, लंबे स्कोर लंबे छलांग का उम्मीद आप इनसे कर सकते हैं। अब आ जाता है ऑलराउंडर सेक्शन में। ऑलराउंडर सेक्शन में देखिए एम ग्रीन, एम स्टोनिस, सुंदर, एम सूट, मैं इन सब में से किसी को नहीं लूँगा, सिर्फ रविंद्र जडेजा को लूँगा। बाकी बात मैं किसी के पिक नहीं करूँगा क्योंकि अच्छा खासा है। आर अश्वानी का रिकॉर्ड ठीक ठाक है। इन दोनों में से आर अश्वानी को मैं अपने टीम में पिक किया हूँ क्योंकि रविंद्र जडेजा का सिलेक्शन परसेंट हाई है, इसलिए मैं आर अश्वानी को अपने टीम में पिक किया हूँ। अब बात कर लेता हूँ वो बॉलर सेक्शन में। बॉलर सेक्शन में इंपॉर्टेंट बॉलर जो है शानदार बॉलर, उन्हें हम पिक करूँगा। यहाँ पर देखिए शानदार बॉलर के रूप में है एम एस्टोनिक और डर्म कार्ड के प्लेयर के रूप में शामिल होगा। एम सिराज अगर खेलेगा तो डर्म कार्ड के प्लेयर के रूप में शामिल होगा, अपने टीम में जरूर रखिएगा। जसप्रीत बुमराह डर्म कार्ड के प्लेयर के रूप में होगा, लेकिन अगले मैच में तो विकेट नहीं मिला है, लेकिन ठीक ठाक प्रदर्शन करने का उम्मीद इनसे लगा सकते हैं। शार्दुल ठाकुर दो मुकाबले खेले हैं, एक में अच्छा प्रदर्शन किया है, दूसरे में फ्लॉप हुआ है। लेकिन यहाँ पर बैटिंग पिच है तो ज़्यादा बॉलर को पर आपको ध्यान नहीं देना है, ज़्यादा बॉलर पर आपको ध्यान नहीं देना है। एम स्टोनिस, एम शमी और एम सिराज, मैंने तीन को लिया हूँ, एक बॉलर तीन को लिया हूँ। तीन लेने के बाद देखिए एक ऑलराउंडर मैं लिया हूँ, पांच बैट्समैन। पांच बैट्समैन में से एक और है जो मैं बैट्समैन के रूप में शामिल कर सकता हूँ या विकेट कीपर या ऑलराउंडर के रूप में शामिल कर सकता हूँ, वो है एम स्टोनिस। या एक और बॉलर जो है शानदार प्रदर्शन करता है हर मैच में, उन्हें हम पिक कर सकते हैं। उन्हें हम पिक करेंगे एस अवर्ट। सिलेक्शन परसेंट कम है, अगले मैच में विकेट नहीं मिले हैं, ठीक ठाक प्रदर्शन करने का उम्मीद आप लगा सकते हैं। मैंने चार बॉलर लिया हूँ, एक ऑलराउंडर लिया हूँ, चार बैट्समैन, दो विकेट कीपर, क्योंकि बैटिंग पिच है, बैटिंग पिच है, शानदार मैच होगा, दोनों टीम से आपस में भिड़ेगा तो काफ़ी प्रदर्शन करेगा, काफ़ी लाजवाब टीम होगा। और आप अपने इस टीम के रखने के बाद अब देखिए नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आप आ जाता है मेन फोकस कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी पर। जितने भी ग्रैंड लीग का टीम में जीता है वो कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के रूप में क्या आज फिर से मोहम्मद शमी पाँच विकेट निकालेगा? ये ज़रूरी नहीं है जो अगले मैच में पाँच विकेट निकालेगा तो वो इस मैच में पाँच विकेट निकाल सकता है। देखिए अगर बॉलर सेक्शन में M Stoinis vice captain captain के रूप में अच्छे खासा रहेगा और टर्म कार्ड थोड़ा रिक्सी रहेगा और कैप्टन के रूप में मोहम्मद शमी रहेगा, ठीक ठाक प्रदर्शन करने का उम्मीद लगा सकते हैं।
एम सिराज ठीक ठाक प्रदर्शन करने का उम्मीद लगा सकते हैं, क्योंकि यूनिक कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने के लिए मोहम्मद शमी और एन सिराज को अपने टीम में ज़रूर शामिल करना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर बहुत कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी जो देगा शुभमन गिल को काफ़ी शानदार, काफ़ी अच्छे कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के रूप में देगा। और मैं फिर से आज कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी बॉलर पर दूंगा। जानता हूं मैं बैटिंग पिच है, फिर भी मैं कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी जो है बॉलर को ही फेवर में दूंगा। और यहाँ पर मैं बॉलर को नहीं, कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के रूप में, कैप्टनसी के रूप में शुभमन गिल और वाइस कैप्टनसी के रूप में एम एस्टोनिस एम एस्टोनिस को ट्राई कर सकता हूँ। मैं कैप्टनसी पर रिस्क लेता हूँ तो वाइस कैप्टनसी सेव देता हूँ, जब वाइस कैप्टनसी पर रिस्क लेता हूँ तो कैप्टनसी सेव देता हूँ। मैं अगले मैच में भी इसी तरह से टीम बनाने के लिए बोला हूँ। और टॉस होने के बाद मोहम्मद सिराज नहीं खेला है तो उसके जगह मोहम्मद शमी खेला है, जो पाँच विकेट निकाल लिया है। आप अगर कैप्टन सेव देते हैं तो वाइस कैप्टन रिस्क लीजिएगा, वाइस कैप्टन सेव देते हैं तो कैप्टन रिस्क लीजिएगा। कुछ यूनिक टीम बनने वाला है। मैंने पाँच एक कॉम्बिनेशन बनाया हूँ। पाँच एक कॉम्बिनेशन में से मैं कैप्टन के रूम में शुभमन गिल को ट्राई किया हूँ और वाइस कैप्टन के रूप में एम एस्टोनिस को ट्राई किया हूँ। और मैंने इस तरह से मेरा टीम का प्रीव्यू रहेगा। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद दोस्तों।